राधे राधे जी, आप सभी का बहुत स्वागत है मेरे channel Vastu tips for home में। दोस्तों, आज हम मंगलवार के दिन किया जाने वाला एक ऐसा वशीकरण उपाय बता रहे हैं, बहुत ही छोटा और बहुत ही सरल है। इसको अगर आपने बिल्कुल सही ढंग से कर लिया तो यकीन मानिए वो व्यक्ति आपके वश में हो जाएगा, आपके कहे अनुसार चलेगा। दोस्तों, ये बहुत ही सरल और बहुत ही अचूक उपाय है, लेकिन आपसे केवल इतना ही निवेदन है कि इसका प्रयोग गलत ना करें। इस उपाय को देखिए, स्त्री पुरुष कोई भी कर सकता है, स्त्री अपने पति के लिए और पति अपनी पत्नी के लिए इस प्रयोग को कर सकता है। दोस्तों, उसकी जानकारी देने से पहले अगर अभी तक आपने vastu tips for home channel को सब्सक्राइब नहीं कर रखा तो सब्सक्राइब अवश्य ही कर लें, बगल में बेल आइकन को दबा दें, जिससे मेरे आने वाली सभी लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। दोस्तों, इस उपाय को आपको मंगलवार के दिन करना है और किसी भी समय पर आप इस उपाय को कर सकते हैं और आपको ये उपाय चुपचाप गुप्त तरीके से करना है, यानी जिस भी व्यक्ति के लिए आप इसका प्रयोग कर रहे हैं उसको पता नहीं लगना चाहिए कि आप कुछ ऐसा वशीकरण उपाय कर रहे हैं। दोस्तों, आपको एक फूलदार लौंग लेनी है, केवल एक ही लौंग लेनी है और उसको अपने सीधे हाथ में रखकर आपको इस मंत्र का 108 बार उच्चारण करना है। उस लौंग को आपको अभिमंत्रित कर लेना है और उसके बाद उस व्यक्ति को आपको किसी भी प्रकार से खिला देना है, चाय में डालकर या खाने में, किसी भी प्रकार से अगर आप उसको खिला देते हैं तो यकीन मानिए कि वो व्यक्ति स्वयं ही आपकी तरफ आकर्षित होगा। दोस्तों, आपको इस मंत्र का 108 बार जाप करना है। मंत्र इस प्रकार है: ओम नमो भगवती चामुंडे महाहृदय कंपनी स्वाहा। ओम नमो भगवते महा चामुंडे महाहृदय कंपनी स्वाहा। इस मंत्र को चाहे तो आप एक कागज पर लिखकर इसका बिल्कुल सही उच्चारण करें और 108 बार उच्चारण करने के बाद उस लौंग को आपको उस व्यक्ति को किसी भी प्रकार किसी भी भोजन में या चाय में आपको खिला देना है। इस उपाय को आप मंगलवार के मंगलवार कर सकते हैं, आपको 100% इसका प्रभाव दिखना प्रारंभ हो जाएगा। दोस्तों, वैसे तो आपको एक ही मंगलवार में इसका प्रभाव दिखेगा, लेकिन अगर आप 2 या 3 मंगलवार इस उपाय को कर लेते हैं तो यकीन मानिए वो व्यक्ति आपकी तरफ स्वतः ही आकर्षित होगा, आपके कहे अनुसार अवश्य चलेगा। आप दोनों के बीच में चल रहे ग्रह कलेश स्वतः ही दूर हो जाएंगे। दोस्तों, इस उपाय को करें और लाभ प्राप्त करें और आगे की और जानकारी को जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आप सभी को राधे राधे।